एक ऐसी गैस जो कि हमारे एटमॉस्फेयर का सिर्फ 0.04% हिस्सा बनाती है। यानी कि अगर आपको एग्जांपल दें रियल लाइफ की, तो आप समझें कि एक पूरा पिज़्ज़ा है बड़ा सा और आप उसके अंदर एक छोटा सा नमक का, एक सॉल्ट का टुकड़ा डाल देते हैं, तो कितना फ़र्क पड़ेगा आपके पिज़्ज़ा पे? कोई भी नहीं पड़ेगा, आप उसको महसूस भी नहीं करेंगे। लेकिन Carbon Dioxide उससे बहुत ही अलग है। ये सिर्फ 0.04% होने के बावजूद इसने हमारी अर्थ के साथ बहुत कुछ ख़तरनाक कर दिया है, जैसे कि ग्लेशियर मेल्टिंग। अगर आप global warming का नाम सुन चुके हैं तो आपको पता होगा कि Carbon Dioxide कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है global warming में। अब एटमॉस्फेरिक इन कंडीशंस के बावजूद हमें आज मज़ा सूझ रहा है और हम आज Carbon Dioxide को करने वाले हैं डबल। 0.04% से 0.08% अगर Carbon Dioxide हो जाए तो एक्चुअली क्या होगा? Carbon Dioxide अगर डबल कर दी जाए तो क्या होगा, चलिए जानते हैं। पहले पहले हमें Carbon Dioxide को डबल करने के लिए इसकी करंट कॉन्सेंट्रेशन को देखना पड़ेगा, जो कि है ऑलमोस्ट 414 पार्ट्स पर मिलियन पीपीएम। एक कॉन्सेंट्रेशन के लिए एक यूनिट यूज़ होता है ताकि आप कंपैरिजन कर सकें कॉन्सेंट्रेशन के दरमियान। लेकिन अगर ये 828 मिलियन पार्ट्स पर मिलियन हो जाए, यानी पीपीएम हो जाए, तो क्या इफेक्ट पड़ेगा? हमने कर दिया, अब इफेक्ट्स देखते हैं। The climate, climate के ऊपर क्या इफेक्ट्स पड़ेगा? क्लाइमेट इससे फ़ायदेमंद, इसे फ़ायदा पहुंचेगा या नुकसान पहुंचेगा? सबसे ऑब्वियस फैक्ट्स Carbon Dioxide के हमारे climate change पे हो सकते हैं। एक राइजिंग ग्लोबल टेम्परेचर होगा जो कि अभी भी राइज हो रहा है, लेकिन अगर ये होगा तो ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से हमारा अर्थ का टेम्परेचर जो है वो राइज होगा। सबसे पहली जो चीज़ टेम्परेचर राइज होने की अगर हम देखें तो हमारी अर्थ का जो एवरेज टेम्परेचर है वो 3 डिग्री सेल्सियस यानी 5.4 डिग्री फ़ारेनहाइट से इंक्रीज होगा, जो कि इतना ज़्यादा नहीं लगता, लेकिन ये है कि ये बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। एक डिग्री अगर टेम्परेचर बढ़ जाए तो बहुत सारे चेंजेस आ जाते हैं पूरे क्लाइमेट में, तो ये कोई छोटी चीज़ नहीं है। आप इसको अपने से कंपेयर कर रहे होंगे कि हमें इतनी गर्मी तो नहीं लगेगी, सिर्फ 3 डिग्री सेंटीग्रेड अगर टेम्परेचर बढ़ जाए। लेकिन अगर हम सी लेवल को देखें तो सी लेवल एक एक डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ने पे सी लेवल बहुत ही तेज़ी से राइज होता है। सिर्फ 1 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ने से हमारे ग्लेशियर्स मेल्ट हो सकते हैं और हमारे क्लाइमेट पे फ़र्क पड़ सकता है। वो अलग बात है कि आपको गर्मी लगे या ना लगे, लेकिन क्लाइमेट सिवियर कॉन्सिक्वेंसेस उसको फेस करने पड़ेंगे। अब ये राइजिंग ग्लोबल टेम्परेचर सिर्फ गर्मी नहीं लाएगा हर जगह। जैसे कि अगर हम अर्थ के बाकी रीजन्स को देखें तो कुछ रीजन हैं जो कि बहुत ही वेट है, और अगर Carbon Dioxide डबल कर दी जाए तो ये और भी ज़्यादा वेट हो जाएंगे, यानी डबल वेट हो जाएंगे। अगर हम कंपैरिजन करें उन इलाकों से जैसे कि ऑस्ट्रेलिया और बाकी सहारा डेजर्ट्स वगैरह, तो जो डेजर्ट्स हैं वो और ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे, यानी जो जिस कंडीशन में है वो उसी कंडीशन में बहुत आगे चला जाएगा, एक्सट्रीम वेदर फेस करेगा। यानी कि हर जगह गर्मी नहीं पैदा करेगा, हर कहीं पर शदीद बारिश पैदा करेगा, लेकिन ये बारिश आपको मज़ा देने वाली नहीं होगी, ये आपको बहुत ही ख़तरनाक इफेक्ट से आपको फेस करना पड़ेगा।
ऐसे हैवी रेनफॉल्स होंगे, हमारी जो ओशन है उसके अंदर जो रेशियो है साइक्लोन्स बनने की, उनमें बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। अगर सिर्फ तीन डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ता है तो उससे हमारे जो ओशन लेवल है, जो राइजिंग सी लेवल है, वो ऑलमोस्ट दस फीट तक राइज हो सकता है, यानी टेन फीट तक, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। अब ये एक बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है क्योंकि जो कोस्टल एरियाज़ हैं जो कि पहले ही बहुत ही कम डिफरेंस से ओशंस के ऊपर हैं, तो वो बिल्कुल ही डूब जाएंगे। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट इफेक्ट हो सकता है द ओशन एसिडिफिकेशन, यानी कि एक ऐसा प्रोसेस जो कि ओशन को मजबूर करेगा, फोर्स करेगा कि वो ज़्यादा Carbon Dioxide एब्जॉर्व करे, और ये ख़तरनाक हो सकता है क्योंकि अगर Carbon Dioxide पानी में मिल जाए तो एक छोटा सा जो कम वीक एसिड बनाती है कार्बनिक एसिड, और ये एसिड जब कम कम मिकदार में मिलके एक बहुत ही बड़ा स्टोर बनाएगा तो जितनी भी वाइल्ड लाइफ है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है। यानी कि छोटी छोटी चीज़ मिलके एक बहुत ही बड़ी चीज़ बना लेती है। और एक कार्बनिक एसिड की जो मिकदार है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है ओशन में। अब अगर हम साइंटिफिकली देखें तो सिर्फ इस काम से कार्बनिक एसिड की तादाद बढ़ने से हमारे ओशन की जो पीएच है, यानी पावर ऑफ जो हाइड्रोजन है, वो कम होनी शुरू हो जाएगी, यानी कि ओशन के अंदर एसिडिटी बढ़ती जाएगी। अब इससे ये तो नहीं कि तमाम जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो बिल्कुल ही सॉल्व हो जाए इस एसिड के अंदर ही, इतना स्ट्रांग नहीं होगा, लेकिन इतना ज़रूर होगा कि वो ऑर्गेनिज्म जो कि अपने शेल्स और स्केलेटन्स बनाते हैं कैल्शियम कार्बोनेट से, वो नहीं बना पाएंगे क्योंकि ये दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं। और ये रिएक्शन इस तरह का होगा कि कोई भी अगर सी के सी लाइफ होगी, जो जैसे कि टर्टल्स हो गए और लॉबस्टर्स हो गए, जो कि मतलब है कि अपनी चीज़ें अपनी मुख्तलिफ बॉडी पार्ट्स कैल्शियम कार्बोनेट से बिल्ड करते हैं, वो नहीं बन पाएंगे और एक एवोल्यूशन होगा एक और ओशन जो मरीन इकोसिस्टम है उसके अंदर। तो दोस्तों आज की सिर्फ इतनी वीडियो थी। अगर Carbon Dioxide डबल की जाए तो हमारी दुनिया पूरी तरीके से चेंज हो सकती। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।